व्हाट्सअप गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि मैं किस तरह cocopeat को बफर करता हूं। काफ़ी बार मुझसे पूछा जाता है कि cocopeat को बफर कैसे किया जाता है, तो मेरा जो भी प्रोसेस है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो आप गाइस यहाँ देख सकते हैं कि cocopeat की ब्रिक पड़ी है जो आपको मार्केट से मिलती है। कुछ इस तरह की ब्रिक मिलती है साढ़े चार या पाँच किलो की, छोटी भी आती हैं पर जो पाँच किलो की होती है वो कुछ इस तरीके से होती है। तो बफर करने से पहले हमें cocopeat को हाइड्रेट करना है, गीला करना है और अच्छी तरह वॉश करना है। Cocopeat को वॉश किस तरह करना है इसका वीडियो मैंने पहले ही बनाया हुआ है, आप अपनी स्क्रीन के टॉप राइट कॉर्नर पर देख सकते हैं, मैंने उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है। आप उस लिंक को क्लिक करके cocopeat वॉश कैसे की जाती है वो वीडियो देख सकते हैं। तो वॉश करने के बाद जो cocopeat आपके पास होगी वो कुछ इस तरह से होगी, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। ये cocopeat बिल्कुल गीली है और अच्छी तरह वॉश की हुई है। इसका जो टीडीएस है वो ढाई सौ से कम है। तो आपको इसी तरह से cocopeat रेडी कर लेनी है वॉश करके। और वॉश करने के बाद आ, मैं इस cocopeat को किसी एक शीट पे बिछा लेता हूँ। जिस तरह आप यहाँ देख रहे हैं कि ये वाइट कलर की मेरे पास पॉलीथीन की शीट है, तो मैं यहाँ पर इस cocopeat को अच्छी तरह से फैला लूँगा और इसको पूरी तरह से सुखा लूँगा। इसमें जो मॉइस्चर है वो कम्प्लीटली जब तक नहीं जाता उसे अच्छी तरह सुखा लूँगा। तो हम इस cocopeat को यहाँ पर एक बार अच्छी तरह से फैला लेते हैं। और आगे बढ़ने से पहले एक बार ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि हमें बफरिंग की ज़रूरत पड़ती ही क्यों है। जैसा कि आप जानते हैं कि जो cocopeat है वो कोकोनट से बनता है, कोकोनट की जो आउटर लेयर होती है उससे बनता है। और कोकोनट ट्रीज़ जो हैं वो कोस्टल एरियाज़ में ज़्यादातर होते हैं, यानी कि जो समुद्र के पास के इलाके हैं वहाँ मिलते हैं। तो उस वजह से और साथ में जो इसकी प्रोसेसिंग होती है उस वजह से इसके अंदर नेचुरली potassium और सोडियम के जो आयन्स हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। बहुत सारा इसमें potassium और सोडियम होता है। होता क्या है कि जब भी आप न्यूट्रिएंट सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं अपने plants को, तो अनबफर्ड cocopeat के टच में जो भी न्यूट्रिएंट सोल्यूशन आता है उसमें जो calcium और मैग्नीशियम होता है वो सोडियम और potassium को रिप्लेस करता है, क्योंकि calcium और मैग्नीशियम काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, उसमें डबल पॉजिटिव चार्ज होता है, तो वो बहुत ईजिली potassium और सोडियम को रिप्लेस कर देता है और आपके जो न्यूट्रिएंट सोल्यूशन है वो उसमें calcium और मैग्नीशियम कम हो जाता है, plants को अवेलेबल नहीं हो पाता और वो cocopeat में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो इस वजह से हमें बफर करना cocopeat को बहुत ज़रूरी है, ताकि जो plants को हम न्यूट्रिएंट सोल्यूशन दे रहे हैं उसमें अच्छी तरह से plants को calcium और मैग्नीशियम मिल सके। तो इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि हम cocopeat को बफर इसलिए करते हैं ताकि plants को calcium और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी ना हो और साथ ही potassium बहुत हाई क्वांटिटीज़ में ना मिले, क्योंकि नेचुरली potassium cocopeat में बहुत हाई होता है। तो गाइस दो तीन दिन बाद आप यहाँ देख सकते हैं cocopeat बिल्कुल ड्राई हो चुकी है अच्छी तरह से और इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। अब ये आप यहाँ देख सकते हैं कितनी डस्टी है cocopeat जो हमने सुखाई है। तो अब हम इस cocopeat को हाइड्रेट करेंगे, अच्छी तरह से गीला करेंगे Calcium Nitrate के सॉल्यूशन से। आपको प्लेन पानी से नहीं इसको गीला करना, तो Calcium Nitrate सॉल्यूशन से करेंगे। कितना Calcium Nitrate डालना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको सात ग्राम पर लीटर के हिसाब से Calcium Nitrate डिज़ोल्व करना है पानी में।
जिस तरह मैंने यहाँ पे लगभग आठ या नौ लीटर के करीब पानी लिया है तो मुझे बासठ ग्राम के आसपास Calcium Nitrate लेना है और इस पूरे पानी में डिज़ोल्व करना है और फिर इस पानी की हेल्प से मैं cocopeat हाइड्रेट करूँगा और साथ ही उसी सॉल्यूशन में इसको भिगो के रखूँगा अच्छी तरह से, ताकि जो पानी है वो अच्छी तरह से cocopeat को गीला करे और cocopeat कम्प्लीटली उस पानी के टच में हो, Calcium Nitrate के सॉल्यूशन के टच में। तो यहाँ पर मैंने Calcium Nitrate की क्वांटिटी ले ली है जितनी मुझे चाहिए और इसे मैं अब अच्छी तरह पहले एक मग में पानी में डिज़ोल्व कर लूँगा और उसके बाद जो बाकी पानी है उसमें मिला लूँगा और इस तरह से हमारा Calcium Nitrate का सॉल्यूशन रेडी है। और इसके बाद जनरली मैं क्या करता हूँ कि जो cocopeat है जो बिल्कुल ड्राई हो चुकी है उसे एक टब में डाल लेता हूँ। या आप देख सकते हैं यहाँ एक टब है मेरे पास, तो हम पहले सारी cocopeat को इस टब के अंदर डाल लेंगे और जितनी भी cocopeat आपके पास है बफर करने के लिए आप उसी हिसाब से कंटेनर चूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा है तो आपको बहुत बड़ा कंटेनर लेना होगा, चाहे 200 लीटर का ड्रम हो या उससे भी ज़्यादा आप चूज़ कर सकते हैं। आप ईंटों का एक कंटेनर टाइप बना सकते हैं, चारों तरफ ईंटें लगा के और बीच में पॉलिश शीट बिछा के, यानी चारों तरफ जो ईंटों की एक दीवार बन जाएगी और आप बीच में कोई भी कलर की आप पॉलीथीन की शीट यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह आप जितना मर्ज़ी चाहें बड़ा आप एरिया बना सकते हैं जहाँ पर cocopeat को बफर किया जा सके। तो यहाँ पर मैंने cocopeat को टब में डाल दिया है और अब मैं इस cocopeat को हाइड्रेट करूँगा Calcium Nitrate के सॉल्यूशन से। और मैं यहाँ पर ये वाटरिंग कैन की हेल्प लूँगा। आप चाहें तो डायरेक्टली भी पानी डाल सकते हैं किसी मग या किसी और चीज़ की हेल्प से, पर क्योंकि इससे धीरे धीरे cocopeat आराम से वेट होती है और ईजिली पानी एब्जॉर्ब होता है तो मैं ये यूज़ करता हूँ, बट आप चाहें तो कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए ये सॉल्यूशन या पानी डालना शुरू करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अब पानी डाल दिया है और आप यहाँ देख सकते हैं अच्छी तरह कि cocopeat जो है पूरी तरह से पानी में भीगी हुई है। सो हमारा Calcium Nitrate का सॉल्यूशन है उसमें अच्छी तरह से भीगी हुई है। देखिए ज़रा सा प्रेस करने पे पानी आपको क्लियर दिख रहा है। तो इससे इंश्योर होता है कि कहीं भी cocopeat ऐसी जगह नहीं है कि जो पानी में अच्छी तरह गीली ना हुई हो या पानी के टच में ना हो। ज़रा सा आप हाथ लगाते हैं आप देख पा रहे हैं पानी कैसे निकल के आ रहा है। तो ये पूरी की पूरी cocopeat अच्छी तरह से पानी के टच में है, भीगी हुई है। तो इसी तरह से मैं पानी इसमें डालता हूँ और ऐसा नहीं है कि ज़्यादा ऊपर तक भरना है, आपको पूरा कंटेनर पानी से भरना है, पर इतना श्योर करना है कि आपको क्लियरली दिखे कि जो पानी है वो cocopeat के अच्छी तरह से टच में है, कांटेक्ट में है, ताकि जो हमारा बफरिंग प्रोसेस है वो ठीक तरह से स्टार्ट हो सके, ठीक तरह से काम कर सके। और अब इस कंटेनर को मैं 24 घंटे के लिए अलग रख दूंगा, सनलाइट से दूर किसी शेडी एरिया में जहां पर बारिश का नुकसान ना हो। और साथ ही आप इसे किसी ब्रीदेबल फैब्रिक से ढक सकते हैं, यानी कि किसी भी कपड़े से, चाहे कॉटन का कपड़ा हो, पॉलीथीन से ना ढके, पर किसी ढकना भी है तो किसी कपड़े से ही ढके ताकि किसी भी तरह का कोई इंसेक्ट इसमें ना जाए। तो चलिए 24 घंटे बाद देखते हैं कि इसका क्या करना है।
तो 24 घंटे हो गए हैं हमारी cocopeat को Calcium Nitrate के सॉल्यूशन में अच्छी तरह से भीगे हुए। और अब हमें ये करना है कि हमें इस cocopeat को अलग से निकाल लेना है। तो यहाँ पर मैं cocopeat को जो पॉलीथीन की शीट है हमारे पास वहाँ पे निकाल लूँगा और जो cocopeat थोड़ी बहुत इस कंटेनर में रह जाएगी उसे जो मेरे पास एक नायलॉन मैश है, यानी कि कोई जालीदार कपड़ा हो, उससे छान कर यूज़ कर लूँगा। और जो पानी है उसे आप चाहे तो सॉइल में आपके अगर कुछ plants है तो वहाँ पे आप वो पानी डाल सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली उसको डिस्कार्ड भी कर सकते हैं। तो गाइज़ आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने सारी cocopeat निकाल के यहाँ पॉलीथीन की शीट पर बिछा ली है और यहाँ पे कंटेनर में कुछ पानी रह गया है जिसके अंदर cocopeat अभी भी कुछ थोड़ी बहुत है। तो ये आप जो मेरे पास देख रहे हैं नायलॉन की मैश है, इसकी हेल्प से मैं जो पानी है वो निकाल लूँगा, अलग से डिस्कार्ड हो जाएगा और जो cocopeat है वो उस मैश में रह जाएगी। वापस मैं उसे पॉलीथीन की शीट पे बिछा दूँगा। तो अगर आप चाहें तो इस मैश का यूज़ स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं, यानी कि जब मैंने फर्स्ट टाइम cocopeat भिगोई Calcium Nitrate के सॉल्यूशन में, तो आप उसके अंदर ये नायलॉन मैश बिछा के उसके ऊपर cocopeat डाल सकते हैं, ताकि जब आप cocopeat को निकालें आपको प्रॉब्लम ना आए। आप मैश को ही पूरा का पूरा उठा लें और जो नीचे पानी रहेगा उसे आप फिर डिस्कार्ड कर सकते हैं। पर मैंने वहाँ फर्स्ट टाइम यूज़ नहीं की क्योंकि जिनके पास नहीं है वो इस तरह भी कर सकते हैं। और सेकंड टाइम मैं इस नायलॉन मैश का यूज़ करूँगा, तो आप जिस तरह ठीक समझे आप उस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइज़ आप यहाँ देख सकते हैं cocopeat इसके अंदर है और जो पानी है वो नीचे से सारा निकल गया है। और अब जो हमारी cocopeat इस मैश के अंदर है उसे मैं पॉलीथीन की शीट पे बाकी cocopeat के साथ मिला देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने जो cocopeat हमने अभी निकाली है वो यहाँ पर मिक्स कर दी है बाकी cocopeat के साथ। और अब हमें फिर से वही स्टेप रिपीट करना है, यानी कि जो हमारा कंटेनर है उसके अंदर इस cocopeat को दोबारा डालना है। इस बार मैं यहाँ मैश का यूज़ कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। पिछली बार मैंने नहीं किया था क्योंकि दोनों तरीक़ों से मैं दिखाना चाहता आप कर सकते हैं। तो इस बार मैंने पहले मैश रखी है और उसके ऊपर मैं cocopeat डाल रहा हूँ और फिर से मैं इस cocopeat को अच्छी तरह से पानी से भिगोऊंगा, जैसे कि पिछली बार भिगोया था Calcium Nitrate के सॉल्यूशन से। और इसको भिगोने के बाद फिर से इसको 24 घंटे के लिए रख देंगे शेडी एरिया में। तो 24 घंटे बाद देखेंगे कि इसका क्या करना है। तो जो cocopeat है वो मैंने इस कंटेनर में डाल दिया है और जिस तरह हमने पहले Calcium Nitrate का सॉल्यूशन बनाया था सात ग्राम पर लीटर के पानी के हिसाब से, उसी तरह सेम बना के हम इस cocopeat को अच्छी तरह से पानी में भिगो देंगे। तो गाइस हमने cocopeat को दो बार 24-24 घंटे यानी कि कुल 48 घंटे के लिए Calcium Nitrate के सॉल्यूशन में भिगोया है। अब हमें इस cocopeat को वॉश करना है अच्छी तरह से। तो इस बकेट का यूज़ करूँगा मैं इसको वॉश करने के लिए, जिस तरह की हम cocopeat को जनरली वॉश करते हैं फर्स्ट टाइम जब हम ओपन करते हैं पैकेट से। तो सबसे पहले इस cocopeat को मैं बकेट में डाल लूँगा और फिर क्लीन आरओ के पानी से, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये आरओ का पानी है और उसका टीडीएस काफ़ी कम है। तो इस आरओ के पानी से मैं इसको वॉश करूँगा कि जब तक cocopeat का टीडीएस है जो 250 पीपीएम से नीचे नहीं आ जाता आप इसका टीडीएस जितना नीचे ला सकते हैं उतना अच्छा। आप 100 पे रखिए, 50 तक ला सकते हैं, जितना कम कीजिए उतना अच्छा। पर यह ज़रूर कोशिश कीजिए कि 250 से ज़रूर कम हो। तो यहाँ पर कुछ देर वॉच करने के बाद हम देख सकते हैं कि टीडीएस अभी भी काफ़ी हाई है, इसे और कम करना होगा, 250 से कम ले जाना होगा। तो चलिए इसको और वॉश करते हैं जब तक इसका टीडीएस 250 से नीचे ना आ जाए। तो cocopeat को मैंने थोड़ी देर और वॉश किया। अब इसका टीडीएस चेक करते हैं कि कहाँ पर आया है। तो गाइज़ आप ये क्लियरली देख सकते हैं इसका टीडीएस काफ़ी नीचे आ चुका है, अब 180 ppm के आसपास है। तो अब ये जो cocopeat है आपकी यूज़ करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसमें जो हाई सॉल्ट्स थे हमारी बफरिंग प्रोसेस के दौरान जो इसमें एक्यूमुलेट हुए थे वो सब वॉश आउट हो गए हैं। अब आपका जो टीडीएस है cocopeat का बिल्कुल परफेक्ट है। हालांकि आप इसे और नीचे लाना चाहें तो ला सकते हैं, और भी अच्छी बात है, पर फिलहाल ये cocopeat यूज़ के लिए रेडी है। आप इसमें कोई भी plants grow कर सकते हैं। तो गाइज़ इस तरह आप cocopeat बफर कर सकते हैं, ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया। और क्लियरली आप अगर बफर cocopeat यूज़ करते हैं तो आपको calcium और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी का सामना कम करना पड़ेगा। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो गाइज़ अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं जल्द आऊँगा नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।